हाई राम राम भाई सबको सबसे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके इसको सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाके औल पे क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली कोई भी वीडियो जब भी पोस्ट की जाएगी तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आप उस वीडियो को देखके अपने फीजिकल में थोड़ा इंप्रूव्मेंट लास अगे मेरा वीडियो जैसे की आप सबको पता है फीजिकल से रिलेटिड होता है जा फिर सैल्ट प्यांस मार्शल आर्ट के रिलेटि कर रहे हैं तो जैसा कि मैंने भी देखा मैं जब भी घर में जाता हूं लीप तो मेरे गाओं के लड़के मेरे दोस्त काफी महनत करते हैं कुछ तो रात-रात को जाकते हैं पूरी रात महनत करते हैं कुछ दिन में पूरा दिन लगे रहते हैं अभी थोड़ा करोना की बज़ तो इसी उमीद के साथ शुरू करते हैं भाई जो लोग आर्मी में बर्ती होना चाहते हैं ज़र जिनका सपना है ज़र जो अपने माबाप के सपने को साकार करना चाहते हैं तो भाई बहुत असान है आर्मी में जोईन होना इतना मुश्किल नहीं है बस आपको अपना physical maintain करना है कुछ का पहले से होता है और कुछ को बनाना पड़ता है जिसका पहले से है उसको maintain रखना पड़ेगा और जिसका नहीं है उसको बनाना पड़ेगा तो जदा time ना लेते हुए बात करते हैं मुद्दे की तो ऐसा है यार दोस्तो आप लोग जो सुबा प्रेक्टिस करते हो जहां चाम को प्रेक्टिस करते हो तो मेरे को कुछ राद तक ऐसा लगता है कि कहीं लोग हैं ना मतलब कि अपना muscular strength से ही काम करते है कि उनका muscle जितना strength उनको provide कर रहा है वो उतना ही ताकत इस्तेमाल करते है तो उससे क्या नुकसान होता है कि आपका muscular strength तो बना रहता है कोई शक नहीं है आपके पास जितना muscle power है आप उतना काम कभी भी कर पाऊगे लेकिन जैसे आपकी practice मान लो पांच दिन नहीं कर पाए आप छटे दिन उतना ताकत जा उतना effort नहीं लगा पाते हो इसका मदलब होता है यह होती है muscular ताकत आपको एक तो muscular ताकत लगानी है सबसे बड़ी चीज़ है muscular strength होना बहुत जरूरी है लेकिन muscle power के साथ-साथ आपका mind power जब physical power दोनों तीनों का coordination होना बहुत जरूरी है कभी कभी क्या होता है कि muscle में strength होने के कारण बंदा ताकत नहीं लगा पाता है तो क्या उस दिन आप हार जाओगे तो हार तो भाई किसी को मंजूर नहीं है तो मेरी मानों तो आप muscular strength के साथ-साथ physical और mental coordination का भी इस्तेमाल कीजिए तो वो कैसे किया जाएगा ये मैं आपको बताऊंगा भी तो सबसे पहले ये है कि कुछ लोग क्या करते है घर से जाते है एक किलो मिटर, दो किलो मिटर रनिंग किया बापीस आए, दूद पिया और break और सब को बताऊंगा भाई, मैंने तो practice कर ली मैंने तो practice कर ली, मेरी आज की practice होगे तो सुन भायलवान ये practice ना है practice वो है जो आप पिछले दिन का किया हुआ काम है उससे अगले दिन उससे थोड़ा ज़्यादा effort लगाओ ज़्यादा intensity लगाओ ज्यादा energy waste crop उसको हम बोलते हैं practice आपने एक दिन ग्यारा सो मीटर रणिंग चार मिनिट में किया for example अगले दिन भी आप अगर ग्यारा सो मीटर रणिंग चार ही मिनिट में कर रहे तो ये आपकी practice नहीं practice तब है जब आप एक दिन चार मिनिट में कर रहे हैं तो अगले दिन तीन मिनिट 58-57 सेगें में कर रहे हैं this is called practice ब्रो आपको हमेशा अपने काम में क्या लाना है improvement लानी है अगर आप improvement की सोचोगे तो आपका result अपने हाँ बहतर आएगा तो मैं उमीद करूँगा कि आप improvement के लिए देखोगे अगली बार अब भी मैं बात करता हूँ कि आप कोई भी कारे करते हो जब कोई भी practice करते हो उस practice को direct घर से जाते ही सीधा ही running शुरू कर दिया नार्मल जोगिंग फिर running फिर come back finish then break यह सही नहीं है आपको कभी भी practice करने से पहले अपने शरीर को proper तरीके से वारम अप करना है proper means आपको running करने से पहले पसीना आना चाहिए अगर आपको running करने से पहले पसीना आ गया फिर आपने running की आप मेरी बात मान लेना आप ध्यान दे देना अगली बार आप ऐसा करके देख लो चाहे कल सुबा करके देख लो आपको आपका इंप्रूव्मेंट दिखाई देगा अब मैं बात करता हूं कि वार्म अप कैसे करना है और क्यों करना है ठीक